Hey guys, welcome to world affairs, मैं हूँ प्रशान धवन, now DRDO ने एक बहुत ही बड़ी accomplishment करी है, DRDO ने successfully demonstrate किया है quantum key distribution को, this is a huge breakthrough, इस technology के पीछे China और US बहुत काम कर रहे हैं, और finally DRDO ने यहाँ पर एक successful demonstration करके दिखाया है, यहाँ पर आप देखेंगे article है Times of India का DRDO successfully demonstrates quantum communication between two laboratories, और इसको लेकर DRDO ने tweet भी किया है और रक्षा मंत्री ने अलग से यहाँ पर congratulate भी किया है, DRDO को यहाँ पर देखेंगे, रक्षा मंत्री जी, राजना सिंह congratulated DRDO team for the successful demonstration of QKD communication, now अगला step क्या होगा, इस रों यहाँ पर कैसे involved हो सकता है, discuss करेंगे इसको, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा, मगर since हम यहाँ बात कर रहे हैं DRDO की, तो आपसे question पूछना बनता है, question आपके सामने यह है, कि recently DRDO ने flag off किया था पहला वरुनसर, now वरुनसर क्या है, एक air to air missile, एक torpedo, एक ballistic missile या फिर एक air defense system, नीचे comment section में सब लोग इसका answer करो, सही answer आपको इसका मिलेगा हमेशा की तरह, वीडियो के So obviously, a lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin, आप किसी भी exam की त्यारी कर रहे हैं, whether it is UPSC, SSE, Bank, RPSC, UPPSC, आप purchase कर सकते हैं, Unacademy से quality courses, मगर जो original price आपको दिखेगा app website पर, यह पर मत करिये, save your money, use the code PG10, और सीधा यहाँ पर आपको मिलेगा 10% discount, और यह होगा आपका discounted price, so use PG10 and save money. Now, DRDO ने जिस technology का use किया है, यह technology अपने आप में काफी साल पुरानी है, यह ऐसा नहीं है कि इंडिया में develop हुई थी, ज़रा तर आप कह सकते हैं, western countries ने इसको develop किया था, मगर आज के समय finally, countries यह जान चुकी है कि इस technology में काफी use है for military and commercial purpose, नई तो वैसे आप अगर recent history में जिसने एक bank transfer किया था using the quantum key distribution, यहाँ पर आप देख पाएंगे article है 2004 का, first quantum cryptography bank transfer in Austria, अब इस सब का मतलब क्या है, quantum communication यह सब क्या है, देव यहाँ पर बहुत ही simple language में आपको बता रहा हूँ, अभी के लिए secure end-to-end encrypted communication क्या से होता है, अगर मानलो यहाँ पर एक विक्ती है, यह माइक, माइक रहता है मुंबई में, सैम रहता है डेली में, दोनों को बात करनी है, मगर इनको ensure करना है कि जो इनके वीच में बातचीत होगी, वो किसी hacker या फिर किसी और को ना पता लग जाए, तो यहाँ पी obviously अगर मान लीजे, हब 30 करी speaking, माइक चाहता है कि सैम को यह word send कर है weapon, तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर यह बस type कर देगा, W, E, A, P, O, N, नई, यहाँ पर W का बन जाएगा 5, E का बन जाएगा exclamation mark, इस तरीके से encrypted form में यह message भेजा जाएगा, यह तो काफी अत्ता common knowledge है, कि encryption दुनिया भर में use होती है, मगर end to end encryption में क्या होगा, कि Mike एक key भी provide कर करना बहुत ही important है, क्योंकि Sam को कैसे पता लगेगा, कि Mike का जो encoding system है, वहाँ पर W का क्या मतलब है, W, E, A को कैसे लिखा जाता है, तो इसकी एक proper key होगी, जिससे दोनों के बीच में काफी safe communication हो पाए, मगर यहाँ पर issue यह है कि key जब आप send करोगे, जब Mike key भी send करेगा Sam को, त तो air से या फिर किसी और mode से, यह काफी अप तक unsafe है, और DRDO ने भी यहाँ पर यही मुद्दा उठाया है, आप अगर press information bureau में, ministry of defense में जो लिखा है, यहाँ पर पढ़ेंगे, यहाँ पर साफ साफ क्या रहे है, कि जब key भी share करनी है आपस में, end to end encryption में, आप यहाँ तो करोग which in turn requires encryption keys to be pre-shared, तो यहाँ पर हमेशा ना, एक hacking का एक डर बना रहता है, और कभी भी 100% secure communication आप ensure करनी ही सकते, और आज के समय हमने देखा है कि US, Japan, Australia, बहुत सी countries हैं, जहाँ में पता लगा है कि जो बाते मिनिस्टर आपस में करते थे, जो बाते military के issues पर होती थी, वहाँ पर काफी बार spying हुई है, और बहुत सा data in the past leak भी हो चुका है, तो इसको avoid करने का एक रास्ता है, quantum based communication, इसमें हम यह करेंगे, कि जो key send करनी है, जिससे पता लगेगा, कि यहाँ पर जो लिखा है, 5, 6, 9, hash, Q9, इसका मतलब क्या है, क्या इसका मतलब enemy है, friend है, यह जो key है, जो हम उनको बताएगा कि इसका मतलब क्या है, यह हम send करेंगे, through quantum based communication, और यह तरीका बताया जाता है, ultra safe है, it is super safe, और इसलिए DRDO इसका काम कर रहा है, अब recently DRDO ने क्या किया, अपनी जो दो laboratories थी, वहाँ पर communication established किया, through this quantum based communication, और जो यह इनका experiment था, यह successful सावित हुआ, और DRDO को आज quantum based communication कैसे करना है, इसका एक proper नाम है, quantum key distribution, ठीक है, KDK, quantum key distribution, यहाँ आप देखो के लिखा है, a milestone of this project was achieved today, when DRDO developed, KDK technology, underwent trials in Hyderabad between two DRDO labs, और आगे यहाँ पर यह भी लिखा है, कि quantum based security against eavesdropping, कोई अगर यहाँ पर जासूस है, वो यहाँ पर जानना चाहता है कि क्या बाचित हो इसके against जो यह communication system बनाया है, was validated for the deployed system at over 12 kilometers range, over fiber optic channel, अब यहाँ पर मैं आपको यह भी बदा दू, क्या आसा नहीं है कि यह communication satellite के थुआ है, नहीं, दो जो labs थी, जिनके भी इसमें communication हुआ है, वहाँ पर use तो हमने करी है, fiber optic cable, मगर वहाँ पर हमने quantum physics का एक rule यूज किया है, photons का, photons के जरीए जो encryption की है, यह भीजी गई है, अब इसमें क्या है कि hacker इस तरीके से भीजी गई की को hack नहीं कर पाएगा in any way shape or form, यहाँ पर दिखेंगा आगे लिखा हुआ है, continuous wave laser source was used to generate photons without depolarization effect, the single photon avalanche detector recorded arrival of photon and key rate was achieved in the range of kvps with low quantum bit error rate, तो यह बहुत बड़ी बात है, कि quantum communication से photons को use करके, हमने key send कर दी यहाँ पर, तो इससे आप समझ पाएंगे, कि photons का use किया, photon जब travel कर रहे थे, उनको detect करने के लिए हमने use किया, SPAD, single photon avalanche detector, और इसके जरीए हमने stop it कर दिया, कि आज के समय हम quantum communication यूज कर सकते हैं, जो एक बहुत बड़ी बात है, यहाँ पे आगे DRDO ने समझाया है, कि किस तरीके से हम इसको use कर सकते हैं in the future, एक बार इसकी proper commercialization कर दी, इसको wide scale पे use करना start कर दिया, तो defense के मामले में जो भी communication है, जो भी top secret information है between offices, यह हम कर पाएंगे through quantum computing, यहाँ पे आप देख पाऊगे लिखा है, the work being done at DRDO will be used to enable startups and SMEs in the domain of quantum information technologies, it will also serve to define standards and crypto policies that can leverage QKD system in unified cipher policy committee framework for more secure and pragmatic management for the current and future military cryptographic systems, तो military एक बहुत ही बड़ा use करने वाली है इसका in the near future, और यहाँ पर आप देख पाएंगे Brookings Institute की एक report है, यह September 2020 की report है कि US और China आज के समय quantum data security को लेकर एक competition में है, चाइना वाइद अवे बहुत आगे है इस मामले में, recently चाइना ने क्या किया था कि एक satellite भेजी थी 2019 में, जहाँ पर इन्होंने quantum communication established किया था, ग्राउंड station और उस satellite के बीच में, यहाँ पर आप देखेंगे, scientific American का article है from 2019, China reaches new milestone in space-based quantum communication, तो चाइना इस पर देखिए बहुत आगे है, इन्होंने यहाँ पर fiber optics का भी use नहीं किया, space से यहाँ पर land में photons को कैसे भेजा होगा, it is really quite remarkable, और यहाँ पर आप देख पाएंगे एक और article है, चाइना claims quantum supremacy with satellite test, तो देखो अगला काम यहाँ पर यही है, कि अब quantum based communications में हम satellite को involve करना start कर दे, यहाँ पर इस रूआएगा, और उमीद करते हैं कि आने वाले सलों में जिस टाइब का test चैनले ने किया था, वैसा ही test, इंडिया करे, बगर मैं आपको यह बना दू कि यह जो technology है, इसको commercially available होने में हो सकता है, कि 5 से 6 सा लग जा है, क्योंकि अभी इसमें काफी काम अना बाकी है, इसको cost effective ही बनाना होगा, मगर यह technology है for the future, for safe and reliable communication, ना वावस आते हैं पने question पर, the defense research development organization recently flagged off the first Varunastra, which is a torpedo, actually ना सिर्फ एक torpedo, it is a very special torpedo, यह है एक heavyweight torpedo, और इस topic पर मैंने world affairs पर एक video भी बनाई है, so do watch that video, और यह मैं आपको बता दू कि कल 10 दिसमबर 2020 को सुबह सुबह, साढ़े साथ बज़े आपको मिल जाएगी मेरी बहुत ही important video और यह एक video series होगी, यह रोज आपको मिला करेगी, early morning, very important for every examination, चाहे SSC हो, bank PO, UPSC, state PCS, any examination, current affairs पढ़ने का जो तरीका है, it will completely change, it will be revolutionized, tomorrow at 7.30, thank you for listening and as always, God bless you all. झाल